आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि multi task worker की recruitment के लिए step by step application form को किस तरह से भरना है। सबसे पहले आप लोगों को अपना एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो यहाँ पे पेस्ट करना है, ठीक है। यहाँ पर जिला लिखना है कि आपका जिला कौन सा है, जिस ज़िले में वो school है, ठीक है, जहाँ पर आप लोग अप्लाई कर रहे हैं। और यहाँ आएगा खंड। तो I hope आप उसी ज़िला में रहते हैं जिस ज़िला में आप लोग अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन खंड का पहले आप पता कर लेंगे जिस विद्यालय में आप अप्लाई करने वाले हैं वो school किस खंड के अंतर्गत आता है। तो यहाँ ज़िला आ गया जैसे ऊना, और यहाँ पर खंड का नाम आ गया जैसे अम्ब है खंड या फिर मुबारकपुर खंड है, तो यहाँ पर खंड का नाम आ गया। अब नेक्स्ट काम है यहाँ पर पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आप लोगों ने एक पेस्ट करनी है इस बॉक्स में अपनी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो। आगे जिला वो खंड का नाम, यहाँ पर जिला का नाम आ गया, ऊना आ गया, जैसे खंड आ गया, मान लिया मुबारकपुर है तो यहाँ खंड लिखेंगे। आप पता कर लें कि आपका school कौन से खंड के अंतर्गत है, सही जानकारी भरें। उसके बाद school का नाम, राजकीय प्राथमिक पाठशाला कौन सी है, जैसे राजकीय प्राथमिक पाठशाला चिंतपूर्णी है तो यहाँ भरना है। आवेदक का नाम, आपका नाम जो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहा है उसका नाम, उसके बाद महिला या पुरुष क्या है, उसके बाद आवेदक के पिता का नाम, पति का नाम, जो इंसान इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहा है वो यहाँ अपना, अगर महिला है तो पति का नाम भर सकती है और अपना वो फादर नेम भी भर सकती है। जन्म तिथि यहाँ अंकों में लिखेंगे, जैसे किसी की जन्म तिथि है नाइनटीन्थ ऑफ मई 1982, तो 1905 और यहाँ पर 82, और यहाँ पर आपने इसको शब्दों में लिखना है कि आप लोगों की जो डेट ऑफ बर्थ है वो नाइनटीन्थ ऑफ मई 1982 है। तो इस तरह से अंकों में भरना है, शब्दों में भी भरना है। उसके बाद आवेदक का स्थायी पता, आपके गांव का नाम, कौन से गांव में आपका डाकखाना, आपकी तहसील, आपका जिला और आपका पिन कोड, आपका मोबाइल नंबर। पत्राचार के लिए भी वही पता रहता है जो जनरली हमारा स्थायी पता है, क्योंकि अगर कोई लेटर आना है तो उसी पता के ऊपर आएगा। तो आपका जो स्थायी पता है पत्राचार, अगर आप कहीं क्वार्टर लेकर अलग रहते हैं तो आप फिर पत्राचार के लिए वो पता बदल सकते हैं जहां पर आप लोग रहते हैं। तो ये वाला पता जहां पर आप किराए के मकान में रह रखे हैं वो भर सकते हैं, या आपका स्थायी पता ही यहाँ पर भर सकते हैं। अब आगे आपने फिल करना है कि आपने पाँचवीं, आठवीं, दसवीं, प्लस टू जो है वो कब कब पास की है। जैसे पाँचवीं आपने कौन से बोर्ड से प्राप्त पास की, तो पाँचवीं मैक्सिमम हम लोग HP board of school education से अगर पास कर रहे हैं तो Himachal Pradesh board of school education, कोई सीबीएसई से पास कर रहा है तो CBSE board of school education. So पाँचवीं का बोर्ड HP बोर्ड, आठवीं का बोर्ड HP बोर्ड, टेंथ का बोर्ड HP बोर्ड, ट्वेल्थ का बोर्ड HP बोर्ड। आगे स्नातक अगर आपने डिग्री की है, मीनिंग ग्रेजुएशन की है, तो Himachal Pradesh यूनिवर्सिटी या पंजाब टेक्निकल यूनिवर्सिटी इस तरह से आएगा। तो पाँचवीं में आपके कुल पाँचवीं कक्षा में टोटल कितने अंक थे, मान लीजिए जब आप पढ़ते थे तो पाँचवीं कक्षा में थे टोटल 400 अंक, तो यहाँ 400 आएगा। जितने अपने आपके certificate पर टोटल लिखे हैं, आपने कितने पास किए, मान लिया अब आपने 300 पास किए, और यहाँ पर कितनी आपकी परसेंटेज बन रही मार्क्स की वो भरनी है। इस तरह आठवीं में मान लिया टोटल कितने मार्क्स लिखे हो आपके certificate पर 700, आपने कितने स्कोर किए हैं 500 स्कोर किए हैं। अब आपका कितना प्रतिशत बन रहा है वो यहाँ पर भरना है कि इतनी परसेंटेज है। इसी तरह से टेंथ का, ट्वेल्थ का और ग्रेजुएशन का आप भर सकते हैं। और अगर आप पाँचवीं पास हैं या आठवीं पास हैं तो बाकी वाले कॉलम्स आप लोग नहीं भरेंगे। क्या आवेदक के परिवार का कोई सदस्य sarkari naukari में है? अगर आपकी परिवार का कोई सदस्य sarkari naukari में है तो आप यहाँ हाँ भरेंगे या तो यहाँ क्या भरेंगे अथवा नहीं। तो आप भर सकते हैं कि नहीं, मेरी फैमिली का कोई भी बंदा गवर्नमेंट जॉब होल्डर नहीं है। अगर सच में नहीं है तो भरेंगे। अब जो आगे आपने जानकारी भरनी है वो बिल्कुल ट्रू भरनी है, ऐसे तुक्के से नहीं भरनी है। आवेदक के घर का school से दूरी कितनी, आपका घर school से कितनी दूरी है, मान लिया डेढ़ किलोमीटर है तो यहाँ आप लोग डेढ़ किलोमीटर भरेंगे, क्योंकि इसका certificate भी पंचायत सहायक ने, सचिव ने बनाया होगा, तो जितनी दूरी है उतनी ही आपने यहाँ पर भरनी है। साथ में आपका डॉक्यूमेंट भी अटैच होगा इस एप्लीकेशन के साथ, तो यहाँ पर ठीक डाटा भरें। शैक्षणिक योग्यता कितनी, अगर आवेदक सिर्फ पाँचवीं पास है तो यहाँ पर हाँ लिखिए जी, सिर्फ पाँचवीं पास ही है। और अगर बंदा आठवीं पास है तो आगे आपने यहाँ लिखना है आवेदक आठवीं पास है या इससे अधिक शिक्षित है। अगर आठवीं पास है तो यहाँ लिख दीजिए भाई हाँ मैं आठवीं पास हूँ। और अगर आप ग्रेजुएट भी हैं तो यहाँ आपने नहीं भरना है। तो आवेदक अगर सिर्फ पाँचवीं पास है तो यहाँ पर सिर्फ हाँ भरिए कि हाँ जी सिर्फ पाँचवीं पास ही है। और अगर आठवीं पास है तो आप यहाँ पर आठवीं पास भी लिखिए कि आवेदक पाँचवीं पास है। तो आप अगर आप आठवीं पास भी है तो फिर आप यहाँ नहीं भरिए कि नहीं पाँचवीं पास ही सिर्फ नहीं है, वो आठवीं पास भी है। तो पाँचवीं का आ गया, आठवीं का आ गया। क्या आवेदक कोई विधवा है? तो अगर विधवा है तो आप यहाँ लिख सकते हो कि हाँ जी कोई विडो है वो अप्लाई कर रही है, या कोई विकलांग है, डिसेबल पर्सन है, लेकिन साथ में उसको वो प्रमाण पत्र भी अटैच करना पड़ेगा, तभी इसके मार्क्स लगेंगे। आवेदक ने school के लिए भूमि दान दी है, हाँ जी दान दी है तो हाँ भरेंगे, नहीं तो नहीं भरेंगे, और इसके लिए एक्स्ट्रा फाइव मार्क्स मिलेंगे। अगर कोई अनुसूचित जाति जनजाति बीपीएल फैमिली में है, आईआरडीपी में है, तब तो यहाँ हाँ भरेंगे, नहीं तो यहाँ भी क्या भरेंगे, नहीं भरेंगे। यहाँ वही जानकारी भरे जो ट्रू है, बाकी जानकारी आप गलत जानकारी नहीं भरें क्योंकि सारे डॉक्यूमेंट्स आपको साथ में अटैच करने पड़ेंगे। आगे लिखना है परिवार का कोई सदस्य sarkari naukari करता है। अगर sarkari naukari करता है तो यहाँ हाँ लिखेंगे, और अगर sarkari naukari नहीं करता है तो यहाँ नहीं भरेंगे, और साथ में वो एक आपको अटैचमेंट का एक certificate भी लगाना पड़ेगा जो ये प्रूफ करता है कि कोई भी बंदा गवर्नमेंट जॉब नहीं करता है। ठीक है, और यहाँ पर आपके हस्ताक्षर आ जाएंगे जो इस पोस्ट को अप्लाई कर रहा है। Please like, share and subscribe to SSC preparation for more videos, HP GK videos, HP job updates. Thanks for watching.